कि नमस्क्रा दोस्तों स्वागत है आप सभी गए एक बार फिर से दीवा अगेडमी गए इस प्लैटफॉर्म पर और ये चोटी सी इंफरमेशन आपका दीवा स्टाइस आपका स्टाट होने के लिए जा रहा है और दीवा पीच, सिसक पैका नाम है ये आपके UPPCS, बिरहर PCS, MBPCS, घरय याना सर्व्रीषद सर्विसृषय्छरकन PCS जैसे एक्समेan के लिए बेनिफीशल है, 15 मार्स से ये बैच आपका इस्टाट हो रहा है, from 15 तो मार्स, GS पेपर, pre exams के लिए ये वाला बैच होगा, bilingual पूरा बैच है, इंग्लिश और हिंदी में आपका बैच चलेगा, online बैच की ये information है, और फी इसकी 3250 है, यान 3250 रुपे हमने इसकी फी रखी है, औ contact number है, अगर आपको admission लेना है, तो उसके लिए आपको पहले phone करना होगा, 98215-94363, और जो बच्चे offline की information चाहते हैं, उनको भी phone इसी पदी करना होगा, thank you so much, all the best to everyone. समस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब एगा एक बार फिर से, दीबागेडमी के इस platform पर, और मैं दीपक शर्मा आपका स्वागत करता हूँ, current affair की, your prime current affair series is back, तो जैसे के हम लोग daily business पर, prime current affair हमने कुछ time पहले start किया था, तो मुझे लगा कि यही नाम एक positive नाम है, तो पहले देखे काफी time के बाद, I think 3-4 दिन चाहिए लगाता होगा, उसके बाद हम लोग इस platform याने के दीबागेडमी पर आपके साथ रूबरू हो रहे, तो आईए पहले स्वागत कर लेते हैं अपने उन सभी शिकारियों का, उन सभी बच्चों का, जो के कितने time से बुलकुल तहे दिल से इंतजार में थे, और दो इंतजार क्या होगा, ऐसा तो है नहीं के भई, बहुत बड़े master, यह बहुत बड़े celebrity हम, हाँ लेकिन ठीक है, कि आप लोगों ने इतना विश्वास दिखाया, यही मेरे लिए मतलब बहुत है, आजाए फटा फट से रहा है, एक बार सभी के सभी हमारे candidate, मैं जब तक आपके comment box को सामने जरा, इस screen पर लेके आता हूँ, कौन-कौन बच्ची आगए भई? अज़ा है, और आज का current affair बहुत ही विशेश होने जा रहा है, बहुत ही विशेश, वालेकुम अससलाम, आप सभी का दीवा अगडमी चोटे से परेवार और चोटी से फैमिली में, येस, अब बैक तो कहीं ऐसे नहीं गया था में, गया था में वो तो बस कुछ काम ऐसे हो जाते हैं कि एक के बाद एक एक के बाद एक काम आ जाता है, तो इसलिए फिर बिटे हम लोग क्या है, लेकिन मैंने आपको पहले भी का था आपके पढ़ाई के मैं बुलकुल भी loss न अंदाज में करेंगे, प्लस, आज का प्लस पॉइंट ये है कि इसके आपको जैसे अगर हम वीकली बोले हैं, तो सापता है कि आपको भाई इसके मिलेंगे MCQ, बुलकुल उस MCQ के लिए तयार हैं, वो आज हम लास्ट में, बुलकुल क्लास में, आज जो करेंट अफिर करें कि खुश खबरी है कि वो MCQ आपके बाई लेंगा लोंगे, भाशी होंगे, याने कि दो भाशाओं में आपके वो किये जाएंगे, और इसलिए विए शनवार को आपके रिशी सर, इवनिंग टाइम में, नाइट के टाइम में क्लास नहीं लेते हैं, लेकिन आज भी मैंने थोड़ा, आज बच्चों की क्लास लीजिए क्योंकि बहुत टाइम से में भी नहीं आयों, तो जो भी इनकी पूर्ती करनी है, आज हम लोग मिलके करेंगे, I have confused already, I have purchased Oxford Atlas, कोई बात नहीं, अगर आपने Oxford Atlas ले रखा है, it is well and good, Prider Gamer, आपको देखकर positive energy आती है, thank you so much, इस बा आपकी quality हो, संविधान हो, मूल विधी हो, वो भी आपके चलेगी, history वाली series भी आपके मतलब continue में रहेगी, और da hindu भी आपका मतलब रहेगा, सब कुछ रहेगा, बस इंतजार है हमें अगली हफते सौंबार से, यह मैं इसलिए आगया, ताके आप लोग मुलकुल निश्च चार्जेबल नहीं होगा, और जो चार्जेबल होता है, पहले ही हम लोग मतलब बताता है, कोई भी बच्चा गलत फेहमी मना रहे, प्रिशान शर्मा पैसेवे, बहुत ही प्यारा बच्चा है, हमारा स्वागत बिड़ा दिरा, नई जोग्रफी थू मैप बुलकुल लेने क आवशकता नहीं है, वो मैं आपको यहीं सब कुछ करवा दूँगा, तो आपको कुछ भी अलग से पढ़ने की आवशकता नहीं है, नमस्कार जी, नमस्कार चलिए, अब सीधे करेंट अफेहर की और हम लोग मूव आन करते हैं और चलते हैं और यह रही आपके सामने आज क कि पहली खबर, Charlie Heading, World Hearing Day, क्विश्वहेरिंग दिवस, World Hearing Day, क्विश्वहेरिंग दिवस, कम मनाया जाता है, ठीक है, हेरिंग तो जानते होगे, सुनना, कुलकुल आराम से लिखते चलिये, 3rd March, 3 March को यह दिवस celebrate किया जाता है, यह दिवस मनाया जाता है, किसके दौरा, तो यह दिवस डब्लू एचो के द्वारा मन आया जाता है व्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन विश्व स्वास्त संग्ठन डब्लू एचो का establishment year 1948 डब्लू एचो की स्थापना कभ हुई थी तो 1948 में and the headquarter of डब्लू एचो डब्लू एचो का मुख्याल है कहा है तो जिनेवा जिनेवा सिटी ओफ स्विट्जर लेंड परनाम सुमी दहिया परनाम बिटा लो भी आजाओ जरा देख ले देए एक बर सुट्जर लेंड के मैप में जरा इसकी और इस जो आपको दिखाए देरा that is the France यह देश है आपका France और बुलकुल अगर हम देखे यह सुट्जर लेंड बीचो बीच से घरा हुआ है किसी वाटर बोडी को टच नहीं कर रहा है किसी पानी वाले भाग को नहीं चूरा तो पहली तो information जो हमें यहां पर मिल जाती है यही होती है it is a landlocked country एक landlocked देश है landlocked का मतलब क्या बताया था भू आवेश्थित यानिके चारों तरफ से भूमी से घरा हुआ बुलकुल जी मैं लास्ट में इतने टाइम के बाद लाइव आया हूँ तो हाराम से बात्चित करेंगे हम लोग लास्ट में कभी एक क्लास होगे खतम आज एक आज ये क्लास नॉर्मली करेंट अफर की क्लास से थोड़ी लंबी होने होने वाली है क्योंकि पिछले दो तार नहीं करेंगे सीधे अंसर देंगे ताकि आपके रिविजन मिल जाए और उस mcq की pdf आपको दीवा अकडमी के टेलीग्राम पर मिल जाएगे या उस mcq को आप वीडियो के लिंक डेस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ले सकते हैं दीवा अकडमी का टेलीग्राम का लिंक आप आपको हमारे उपर विश्वास हो जाए एटरे जिनेवा ये जिनेवा नामक देश और जिनेवा शहर है स्वरी ये सिडी है और इसको कहते हैं लिख लो इंटरनेशनल फुलकुल आराम से लिखते चलें इंटरनेशनल इंटरनेशनल डिपलो मेसी सेंटर अंतराश्टिय कूट नितिक केंदर इंटरनेशनल डिपलो मेसी सेंटर अंतराश्टिय कूट नितिक केंदर इसका मतलब होता है विश्व में सबसे ज्यादा जो इंटरनेशनल जो सम्मिट्स होती हैं ने सम्मेलन सबसे ज्यादा जिनेवा में होती हो ज्यादा तर इंटरनेशनल जो और अंतरास्टी जो संगटन उनका भी हेड़कौर्टर उनका भी मुक्याले आपका है जिनेवा में है तर विद अंसर दे दो सर पीडिये विद अंसर बिटे आज तो पॉसिवल नहीं है नेक्स टाइम से अगर आपको विद अंसर पीडिये मिल पाई तो आवसे लोग देंगे अंसर में कितना टाइम लगता है मैं बात में बेटे उतनी लास्ट की पांच मिंट की वीडियो देख एक का वन का भी है इसका यह है इसका यह है इसका यह है वो सब कुछ आप जब क्लास नहीं लेते हमें डर लगता है कि आप जैसे टीचर हमें कहां मिलें आरे बहुत बहुत शुक्रिया वैसे ऐसी कोई बात नहीं अच्छे से अच्छे टीचर भी हैं बहुत मेंति भी हैं टीचर और एक जाता दूसरा उससे हमेशा बैस्ट आता बुलकुल जब यह हमने स्मार्ट बोर्ड लगवाया तब मैंने अपने टेक्निकल स्टाफ को बोला कि इसमें हाई याने के बुलकुल हाई क्वालिटी भी दो आगे हमारे वच्छे एक अजार असी पर क्लियर कट मतलब देख भी पाया तो कुछ लोगों के पास वाई-फाई की सुव अगली ख़वर की और हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट करेंट अफेर की न्यूज आपके सामने आती है हमारे पास यह रही ज sondern की आपको एन नी डवातिश फिश वन जीव डिवस या वन जीव दिवस वर्डव यइव डच वर्डवाइड लाइफ डिक अम मनाये जाता है मार्च तीन मार्च को celebrate किया जाता है, organize किया जाता है, अच्छा, तो प्राइडर गेमर जी, बिटा, मंडे से रात को 10 बजे, ठीक, 10 पीम आप बिटे आजाना, व्ल्ड जोगरफी की सीरी चल रही है, उसमें आपको बिटे बहुत जादा help हो जाएगी, और फिर भी आप स्मार्ट बोट के आगे अलग ही चमकते हो, अच्छा, चलिए बहुत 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 शुक्रिया, वैसे आपने इतना का, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे बच्चे, टीन मार्च को world wildlife दे, ये मनाया जाता है, इसकी इस बार की theme लेको forest and livelihood, बहुत प्यारी theme है, theme का मतलब आदर शवाक है, forest and livelihood, फिर क्या है, mistake नहीं होने चीए, sustaining people and planet, sustaining people and planet, current affair करने का इसी मज़ा चाहिए, अब आप थोरी में करो, ठीक है, तो कि अगर आप बात में दो को MCQ तो आप किसी magazine में भी देख सकते हो, वैसे हम लोग भी बिटे, अब सापता है कि MCQ स्टार्ट करेंगे, current affair के, current affair के, current affair के आए, MCQ कब होगा, इस class के end में होगा, बटार हव इस घीवन यापन, इवं जीवन यापन, sustaining people and planet, याने के रहे, एवं लोगों के जीने के लिए सतत उपाए, याने के प्रिथवी एवं लोगों के जीने के लिए जीवन यापन हेज सतत सतत का मतलब होता है, जो आज भी है, और आगे भी रहे, ताके future generation generation, याने कि भविष्य वाली जो हमारी पीडी है, हमारे बाद की जो भी generations है, जो पीडियां है, वो इसका अच्छे से अच्छा फायदा उठा पाएं, और जो resources हम आज इस्तमाल कर रहे हैं, वो आगे भी ले, ताकि हमें समझना होगा, जो हमारी wild life है, जो हमारी wild animals है, जो हमारी wild plants हैं, तो उनको भी हमें protect करना होगा, उन्हें भी हमें संग रक्षित करना होगा, for the sustainable development of the planet and the people, ठीक है, ये बुलकुल आपको अपने जहन में बिठाना होगा, ये दिवस किसके द्वारा मनाया जाता है, तो आज ये देख लेते हैं, किसके द्वारा ये दिवस मनाया जात ये पांडा, देख सकते हैं, ये कुम्फु पांडा भी आपने मूवी देखियो, ये भी एक पांडा है, अगर आपको CDP और BPSC के लिए एक बिटे किताब चाहिए, तो आप हमारे ही किताब मागा सकते है, अगर हिंदी में चाहिए, तो हिंदी में किताब अविलेबल है, इंगलिष की GS की बुक बिटे, आउट ओफ स्टॉक है, लेकिन अगर आपको GS के स्पेशल 5000 कोश्चन वाली प्रेक्टिस बुकलेट चाहिए, दीभा पब्लिकेशन की, तो आप Amazon पर जाई, और दीभा पब्लिकेशन डालिए, वहां पर आपको 5000 कोश्चन है, हिंदी और इं पेड़ बेच बना दो, चाहिए आप नॉमिनल फी ले लो, नहीं बेटे अतुल जी, उसका कोई पेड़ बेच नहीं बनेगा, वह बुलकुल free of cost, याने open to all होगा, जब एक बार हमने बोल दिया open to all, तो open to all होगा, शायद मैं 3-4 दिन क्लास नहीं ले पाया, तो आपके जह अन पेड लिया, नहीं मैंने YouTube लिया, मैंने बुलकुल भी क्लास नहीं लिया, तो कि शाम के टाइम में मेरे साथ कुछ बड़े issue था, जो कि आपको वो, मतलब, आवशकता नहीं है कि क्या issue था, क्या issue नहीं था, ठीक है, बस आपको अपनी study से मतलब होना, हाँ, अगर कोई ऐसी ऐसी बात होगी, जो कि मुझे अपने बच्चों के साथ आपके साथ शेयर करने चाहिए, मैं अवश्य मतलब करूँगा, लेकिन खामा का किसी teacher का stress आपको लेने की आवशकता नहीं है, आपका जो ultimate goal है, that is to be achieved your goal, ठीक है, तो को जिन्दगी में कुछ भी ओपर target should be achieved, त fund, full form भी लिख लो, world, आज की class लंबी होगी, बहुत बातचीद भी होगी, टेंशन ना ले, world wildlife fund, world wildlife fund, अरे नालाय को, कोई paid watch का वच्चा बोलता, क्यों नहीं के, हाँ सर ने मतलब paid watch में भी नहीं लिए, खामा का मेरो को market में तुम कर रहे हो, बद नाम, अच्छा लगता ये, हाँ, world wildlife fund, इसकी स्थापना हुई 1961, इस्टपलिषमेंड यर, 1971, 1961, 1961, headquarter, अर मुख्याले वही , lack yet, शुट्दल रेंड कशहर Glend, हैंनो 직 possibilities, criticality mind,ogram and the world guide is land, अभी-अभी मैंने आपको, शुट्दल रेंड का शहर ग्लेंड, अभी-अभी मैंने आपको शूट्दल रेंड दिखा था वहीं पर है, ग्लेंट, नमस्कार जी, अरे मेरे अंध विश्वाता, चलिए कोशिश करूँगा, जिन बच्चों का मेरे उपर अंध विश्वाता है, मैं उनने कभी अंधा सावित ना होने दूँ, तो 3 मार्च को वर्ल्ड वाइड लाइब डे, एक्सराइज डेजट फ्लेग, एक्सराइज डेजट फ्लेग, हिंदी में बोलेंगे युद्ध अभ्यास रेगिस्तानी ध्वज, हालेंके से हिंदी में भी डेजट फ्लेग ही कहा गया है, तो डेजट फ्लेग युद्ध अभ्यास, ठीक, शिक्स्त एडिशन था याने के छटवी बार हुई, 2021 में यह कौन से airbase में हुई है, कौन से हवाई अड़े पर हुई है, तो हम लोग जरा एक बार देख लेते हैं, बहुती टाइम लगा आज की क्लास आपकी तयार करने में, और मैं अपना काम बिड़े खुद ही मतलब करता हूँ, स्टाफ से कभी भी नहीं खरवाता, चाहे वो PDF का मा मामला हो, ठीक है, यह सब कुछ में खुदी करना करता हूँ, पसंद को कि मुझे पता है कि actually में बच्चों को क्या चाहिए, और किस तरीके से मुझे उन्हें मतलब पढ़ाना हो, स्टाफ नहीं समझ सकता, चाहे कितनी भी कुशिश कर लो, स्टाफ सरिफ एरान को हिंदी में पूरा आपको UAE का मैप दिखाई दे रहा हुआ, साफसा, यह आपका UAE है, और UAE में यह पीला जो बॉक्स दिखाई दे रहा, that is the al dhapura airbase nearby, abu dhabi, abu dhabi, which is the capital of UAE, जो के United Arab Emirate के राजधानी है, तो क्रिया न्यास, तो यहाँ पर हुई है, और लेख लो, इंडिया ने भ force, participated, भारती है, वायू, सेना ने भी इसमें हिस्सा लिया, और भी बहुत सारे देशों ने, इसमें मतलब हिस्सा लिया है, ठीक है, यह जो exercise हुई है, कौन-कौन से देश, तो दो-चार देशों के मशूर नाम लिख लो, UAE तो है ही, लेकिन USA, क्यानने के अमरीका, France, France, मैंने आप ही के mouth से सुना है, जब आप कहीं paid class लेने जाते हैं, तो अलग ही बात होती है, हाँ, अलग बात होती है, यह वाली बात है, लेकिन अब आप यह सोचों के हमारे यह जो paid batches हैं, उन बच्चों को भी हम लो open to all मतलब दे रहे हैं, आप इसे paid ही मान के चलिए, अगर पेड़ नहीं है, तो आपको quality पूरी नहीं मिलेगी, UPSI में, बल्के मैं यह assurity आपको मतलब दे रहता हूं कि जो quality में paid में दूँगा, trust me, ठीवा बुलकुल सामने है, तो मैं आपको उतनी है अच्छी quality मतलब दूँगा, ठीख है, ठीख है, रादना, ठीख हाँ, ल South Korea, South Korea ने भी इसमें participate किया, South Korea and the last country is बहरान, last country is बहरान, तो UAE, USA, France, South Korea, याने के दच्छन कोरिया, बहरान और, ठीख है, और साओधी अरेबिया, और साओधी अरेबिया, साओधी अरेबिया, तो आपको यहीं देखा देते हैं, यह साओधी अरेबिया, और यह आप देख Middle East region का देश है, मद्यपूर्व जो छेत रही है, उसकी यह country है, it is a part of the Middle East, अतुल शर्मा, मैं समझ गया हूँ बिटा, आपकी बातों से ही मैं समझ गया, अगर आपको को क्वालिटी के बारे में बता है, तो आप ओल्ड बच्ची है, डेफिनेटली, डेफिनेटली, डेफि एक बजे रीट में और दो बजे सूपर टेट में मेराथन की बिटे क्लास कराने वाला हूँ, 18-20 कोश्चन बहुती रफ्तार में सॉल्व कराऊंगा, तो उसमें आप रिवीजन के तौर पे आजाना, जो आपने अभी तो सीरीज को पढ़ा, उसी को अम लोग रिवीजन कर क्लास नहीं ली, तो संसट टीवी अगर हम बात करें, तो समझना के, आपने नाम सुना होगा, इससे जब हम दिखा सकती हैं, तो लिखने क्यों, चलिए इसे दिखाते हैं, तो कि दिखाने से हम लोग और अच्छा समझते हैं, विज्वल मेमोरीज आर दी जमाग होता है, ज्यादधास होती है, वो सबसे जवर्दस होती है, अरादनाजी बुलुकल मेनाक्षी गलत होगे, लोग सभा टीवी और राज सभा टीवी, लोग सभा टीवी, राज सभा टीवी दोनों को मर्ज कर दिया गया है, तो धिंदी में समा वेशित कर दिया गया ह and renamed as और इन दोनों का नाम परिवर्तित करके रख दिया गया है संसाड टीवी हिंदी में भी संसाड टीवी ही रहेगा इसे parliament TV मतलग देना मेरे बच्चों यह संसड टीवी रहेगा इसे parliament TV किसी भी कीमत पे नहीं रहीगी यह कि एस से का स्लेबस कहां मिलेगा एस से के से बटे दीवा कड़ फरी पर ही मिलेगा से जो बच्छेजी एस कर न चाहते हैं अच्छी से उनके लिए जी इस उससेल पीड़ पैड़ वैच है उसके नीचे दिए गए नंबर पर कॉल प्रोड कर सकते है बहुत ही नौमीनिल के साथ सब आपको मिल जागा वह ल मिला तो लोगषब डी वी और राज़ब को मिल Lake संसे थीवी मतलब बोल दिया गया संसे टीवी यह पार्लियम एंडिडीवी नहीं बोलेंगे संसे टीवी रही बोलेंगे तो तो भारत में ब्राड कास्टिंग का प्रिसारण का यानि केा फेस्ट फ्रकार को पूच न पूचा जाय तो लिगो ब्राड बार्ति बहुत ही सिंपल है अभर SAY भारति बार्ता है तो फ्राण से प्रिसारण का संचलन कों करता है तो फ्रिसार भारती करती है प्रिसारन का संचालन कौन करता है प्रिसारन का regulation broadcasting का regulation कौन करता है तो प्रिसार भारती करती है और प्रिसार भारती की स्थापना हुई थी 1997 1997 में and the headquarter of this is in New Delhi और इसका मुख्याल है नई दिल्ली में है यानि के प्रिसार भारती का मुख्याल है New Delhi में है टाइम शिडूल के साथ मंडे अगे हाँ जी एस में बैटे स्टेडिक जी के वाले जो मेरी प्लेलिस्ट वो डेफिनेटली हेल्प करें अच्छा और जो यूपी एसाई के लिए फॉलो कर रहे हैं भया वो दीभा यूपी एसाई के नाम से टेली ग्राम पर अलग से एक चैनल आप लोगों के लिए बना दिया गया ताकि यूपी एसाई वाले बच्चों को जो भी बच्चे उने फॉलो कर रहे हैं उनसे संबंद जो लेक्चर है जो पीडिएफ है उन्हें सर्च करने के लिए कहीं और ना ज आप सभी का है चैनल मेरा परस्नेल कुछ भी नहीं है इस लाइफ में जो मेरी प्रॉपर्टी है जो मेरी जमीने लेंड है जो है मकान घर वह भी मेरे नहीं है इस ब को मैं कोशिश करूँगा कि आप लोगों के लिए इतनी अच्छी क्वालिटिटिव एजूकेशन दी मैं देखता हूँ किस क्वालिटी के हिसाब से आपके पास क्या चीज पहुंचनी चाहिए कि कि के विड़ा तर ओक है मेरे बच्चे अच्छा इंग इस बैक चलिए टाइगर इस बैक बड़े अच्छे कमेंट किया आप लोगों ने है फिर को एक स्टाफ ने बताया मतरी रिशीसर ने मुझे मतलब बताया कि सब्सक्राइब कर एक चंगल में अगर इतना सन्नाटा है तो सचाहर सी वात है कि टाइगर एक बड़े शिकार की हो रहे है टेलिग्राम का लिंक शेर करते हैं बुलकुल दो मिंट में भी लिंक खरवाते हैं ठीक है अभी बुलकुल अगर कोई भी हमारे हमारे रिशीसर या स्टाफ ये चैनल थेख रहा होगा यह हमारी वीडियो वैसे उन्हें मेरी पढ़ाई समझ में नहीं आती तो वो लोग मेर एक खहर हम बताएंगे इसमें इंटरनेशनली बैड मिंटन की अभी प्रतियोगता होई दी यूगानडा बैड लेड मींटन finalement नेशनल चेंपियंशिप तो बैड मिंटन अंतराष्ट ये फ्रतियोगिता हुई थी जिसमें दौनों इंडियन ने गोल्ड मेडल पर बाजी मारी है मैन सिंगल में पुरुष एगल में जीते हैं वरुन कपूर लिख लो तो ये भी इंडियन भारती है वरुन कपूर ने गोल्ड मैडल जीता है याने के विनर रहे हैं विजेता रहे हैं पुरुषों में और महिलाओं में कौन है तो नाम दोलाड है मालवे का बंसोद तो मालव कपूर भाई मैन सिंगल याने के पुरुष एकल यूगांडा इंटरनेशनल में विनर विजेता के तोर पे उबरे हैं ये भी एक बहुत ही अच्छी और शांदार ख़बर है आप बटा बुलकुल कल संडे है तो कल बुलकुल पूरे चांस है पूरे चांस है सर पंचायत वाल है ओके चलिए यूगांडा को भी जरा थे ठिसलाइक किस ने किया है चोड़ो जिसने ठिसलाइक किया समझ्जा वो भी देख रहा है इससे बड़ी बात नहीं हो सकते है निशा जी नमस्कार यह अफरीका का मैप है पूरा और अफरीका के मैप में यह बुलकुल क्लियर कट स ऐसे नाम लगते हैं यह नाम से लगते हैं कि यह घरीब देशे यहां पर पोवर्डी बहुत ज्यादा होगी तो कंपाला यह इसकी राजधानी है ऐसा लगता है इन अफरीका के देशों के नाम देखकर जैसे कि यह किसी अटमिक बम यानिक परमाडू जो होता है बम उसका म यूगांडा नामक परमाडू बम गिराई ठीक है अमरीका ने या पर जापान ने नौर्थ कोरिया के ऊपर कंपाला नामक दो छोटी-छोटी मिसाइलें छोड़ दी विनित पांडे जी यूपी एसाई विटे मंडे इम टाइमिंग विटे स्वांग भी है सेम टेम सेम जग अचा यूगांडा यह जो देश है आपका जरा ध्यान से देखिएगा यह विक्टोरिया लेक को छूता है यह विक्टोरिया जील है विक्टोरिया जील अगर दिखाई दे गई है तो इसके बारे में बता दूँ इस आ फ्रेश वाटर लेक यह एक मीठे पानी की जील है second largest lake in the world second largest lake in the world तो अफ्रीका की तो सबसे बड़ी जील है बट इन तरम्स आप फ्रेश वाटर लेक याने कि अगर हम लोग बात करें यह मीठे पानी की जील के संदर में इट इस सेके लार्जेस लेक इन दी वर्ड यह विश्व की दूसरी सबसे बड़ी जील है आफ्टर आ USA और कैनेडा की सीमा पर बुलकुल एक छोड़ी इसी इंफ्रमेशन और काफी बच्चे मारे बोल रहे हैं यहीं से ही आपकी निकलती है नाइल रिवर नील नदी लॉंगेश्ट रिवर इंदी वर्ल विश्व की सबसे लंबी नदी अरे हमें तो लाइव आना ही था तीन चार दिन से पूरी कोशिश कर रहा था कैसे भी लाइव आज़ों आज़ों लेंगिन बिटे को संजोग ऐसा हमारा कॉडिनेशन सेट नहीं हो पा रहा था चलिए उसके लिए हम चाहते हैं बिटे छमा चलिए मुझे एक इंफॉरमिश याने के zero degree देशांतर रेखा और यह है zero degree latitude इसे हम कहते है एक्वेटर याने के भूमदि रेखा जीरो डिगरी अच्छांश रेखा और जीरो डिगरी देशांतर रेखा जीरो डिगरी देशांतर रेखा, जीरो डिगरी अच्छांश रेखा, प्राइम मेरीडियन, एक्वेटर याने भूमद रेखा, प्राइम मेरीडियन, यह एक दूसरे को अफरीका कॉंटिनेंट में ही काटती है, तो only place और only point in the world where both these lines cut each other, जहां पर यह दोनों की दोनों रेख हैं एक दूसरे को काटती हैं, वो यही है, सिर्फ अफरीका कॉंटिनेंट, और अफरीका कॉंटिनेंट में भी कहां South Atlantic Ocean, ध्यान रखना, क्याने कि अक्षन, Atlantic, महासागर, South Atlantic Ocean में, यह दोनों रेखा, एक दूसरे को काटती हैं, तो इसके बुलकुल इच्छा धारी नागिन कि दरे भी जरा फोटो कीच लिना ताकि आपको वही एक्षाम में कुस तो फाइदा हो, ताकि आप सोच तो पाएं, क्या भी आपका कुछ फाइदा हुआ है, या नहीं हुआ है, हमारे लाइक कोई सेवा हो, आरे बस आप अच्छे से पढ़ते रहो, यही सेवा है, यही रि च्छडवे नंबर के खवर क्या है, च्छडवे नंबर के खवर यह है कि मुहमद अलखाजा, तो मुहमद अलखाजा यह भाई साथ कौन है, तो लिख लेना, ही इस अपॉइंटेड एज, एमबेजडर, तू इसराइल, पाई यू एई, इन्हें यू एई नामक देश के द राजदूत नियुक्त किया गया है, इसराइल नामक देश के लिए, ठीक है, यू एई के द्वारा राजदूत नियुक्त किया गया है, तो अब बोलो सर, इस से हमें का मतलब, इंडिया वाले आते हैं, इंडिया का कहां हाई कमिशनर अपंट हुआ, कहां एमेजडर हुआ तो सर आपने यह क्यों कराया यह क्या बत्तिमी जी यह रही है बत्तिमी जी यह है कि पहली बार इंदा हिस्ट्री इतिहास में इसराइल में यू एई का ambassador appoint किया गया है तो लेकिला first time in the history it happens पहली वार इतिहास में ऐसा हुआ है कि UAE का राजदूत ये ambassador UAE का राजदूत ये ambassador कि कहां इसराइल नामक देश में निक्त किया गया है इसराइल की भी location जड़ा देख लो भई मौम्मद अल्खाजा नाम याद रखना UAE की तो अभी location मैंने देखाई थी लेकिन इसराइल की भी जड़ा location हम लोग देख लेते हैं देखिए ये पूरा का पूरा इसराइल की पहली राजदानी ये तेल अवीव ये हमें जो दिखाई दे रहा है ये इसराइल की लोगेशन हो गई तो UAE नामक देश ने फरस्ट ताइम इंड इस्ट्री फर्स्ट एवर इंड इस्ट्री पहली वार इतिहास में अपने राजदूत को अपने एमबेज़ड आव इसराइल को कि ये जो एमबेज़डर का जो अपॉइंटमेंट है ये इसराइल के राश्ट्पती के दुआरा ही किया गया है तो रौविर्फिन रौवलिन और इसराइल के पी एम प्रदान मंत्री का तो नाम कर सभी को पता बेंजामिन नेतनियाहु पेंजामिन नेतन याहू पी एम आप इसराइल इसराइल की मुद्रा क्या है करंसी शेकल इसराइली शेकल तो शेकल is the currency of the इसराइल इसराइल की मुद्रा है शेकल चा है शेकल ठीक है शुकरिया बी के सुगंदा बस बेटे तुम लोगों की दुआ है इसी बात पर अगली न्यूस की ओर चलते हैं हम लोग नेशनल सेफटी डे राश्ट ये स्वरक्षा दिवस यह हम इसे नेशनल सेक्यूरिटी डे भी कहते हैं लिख लो एशनल सेक्यूरिटी डेवी कहते हैं राष्ट सुरक्षा दिवस कम मनाया जाता है पॉर्थ आफ मार्च को ये दिवस मनाया जाता है चार मार्च को ये दिवस मनाया जाता है किसके दुवारा तो ministry of labor and employment कोड में लिख रहा हूँ ministry of labor and employment ministry of labor and employment जाने के मजदूर एवं रोजगार मंत्राले मजदूर एवं रोजगार मंत्राले मजदूर एवं रोजगार मंत्राले कौन है इसके मंत्री संतोश कोई संतोश नंतोश है सहे था पता नहीं क्या नहीं में अनेबल टू कलेक्ट राइट नौ ऐसी होगा अंतोष गैंग वर एक सेकेंड मैं अपने नोट्स में देख लेता हूं मैंने हंड्य परजेंड का नाम दिखा होगा एक सेकंड बिटा यह बुलकुल सही है संतोष गैंग वर नाम है और इस बार की इस नेशनल सेफटी डे में जो इस बार की थीम रही जो आदर्श वाक के रहा यह दिस सडक सुरक्षा रोड सेफटी यह कैसे याद होगा बढ़े डेली रात को सोने से पहले जो कुछ भी मैं कराता हूं उसे बढ़े रिवाइस करके सो और डेली सोबर उड़ते ही याद करो सिंपल और जैसे जैसे मैं कराता हूं वैसे वैसे करो जब तक याद ना हो जा तक तक पढ़ाई करते रहो क्योंकि यह कहवत है कि पढ़ ले बेटा पढ़ ले वरना फिर पढ़ना पढ़ेगा थैंक्यू माइडियर चाइल्ड प्रशान व्लव्लवी रूपर हीरो वी यह जडर बता हो तुबढ़ हीरो वी मैंने थोड़ा नियुष को अपने अंदाज में से पेश्क किया है वी पर हीरोवी परिए इस पर हीरोवी इस बॉर्ट टाइम के बाद हम एदिन लंबी करेंट एफिर की क्लास ले रहे हैं तो मेरी भी यादत नहीं होगी और शायद आपकी भी नहीं होगी कोई बाद नहीं आरे इस परेरो भी क्या है तर बाहरा बादाम भिगो कर खा लेना बुलकुल भाई इस बाद नियाज यह पुरानी फॉल्वर बच्ची काफी टाइम से भी यह फॉलो कर रही लगातार नहीं पता सीधे बोल दो कि सर हमें नहीं पता है अब भी सर बुलकुल बटा डेली एर बटा डेली होगा चालो वी का मतलब है विराट कोली अरे इतना तो पता होना चाहिए तो विराट कोली जाहिर सी बात है इंडिया की आनमान शान है इन्होंने इंटरनेशनल लेवल पर हमें बहुती नाम दिया है और आज की समय में भी बहुती अगर हम बात करें मोस्ट फेमस क्रिकेटर बट sports person में भी अगर हम बात करें खिलाली जों में बात करें तो किसी की personality में भी कम नहीं है, popularity में भी कम नहीं है, highly inspirational, inspirable person, विराट कोली, तो superhero मैंने इनका नाम रगा है, superhero V, यहना हमारे superhero विराट कोली, क्यों रहे भाई यह समय नीज में, तो लेख लो, first cricketer to have 100 million followers, to have 100 million followers on Instagram, followers on Instagram, तो ऐसे पहले cricketer हुए हैं, पूरे विश्व में, जिनके Instagram पर, जिनके Instagram पर 100 million followers हो चुकी है, इसी से याद आया है, कि दीवा अकडमी का भी Instagram है, सर्च कर लेना, ठीगे, आपको मतलब मिल जाएगा, दीवा अकडमी का Twitter है, at the rate, दीवा अकडमी बस के वल, आप मतलब LinkedIn आपको Twitter account मिल जागा, इसे भी follow कर लेना, और अगर आप मुझे भी Twitter पर follow करना चाहिए, तो add the rate I, टीपक सर के नाम से, मैं आपको मिल जाऊँगा, ठीक है, कहाँ पर, Twitter account पर, आप मुझे यहाँ पर follow कर सकते हैं, समय समय पर, वैसे तो मैं इन पर ज्यादा active नहीं रहता लेकिन फिर भी, अगर कुछ होगा, तो time निकाल गए, जब हवश्य देखेंगे, Okay, तो Instagram पर पहले क्रिकेटर, 100 million follower को cross करने वाले, और अगर हम बात करें के, विश्व में, sports person की बात करें के, वो खिलाडी कौन है, जिनके सबसे ज़्यादा, वो sports person, जिनके सबसे ज़्यादा Instagram पर follower है, तो खिलो, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, चलिए, images के साथ ठखा देते हैं आपको, ताके आपको हमेशा के लिए याद हो जाएं, ठीक है, ये हैं वो व्यक्ति, Cristiano Ronaldo, जिनके Instagram, sports person की हम लोग बात कर रहे हैं, खिलाड़ियों में सबसे ज़्यादा follower इनी के ही है, टॉप पर हैं बुलकुल, कहां के हैं, ये Ronaldo सहाप अगर हम बात करें, तो ये Portugal, Portugal देश के हैं, जैसे विराट कोली जी, सचिन, तेंदुलकर जी, MS धोनी जी, कपिल देव जी, शाइना, नहवाल, और भी अगर किसी महान-महान खिलाड़ियों का नाम रह गया हूं, सानिय मिर्जा जी, हमारे देश का नाम रोशन किया, इन्होंने पुर्टुगाल, पोटुगल का मतलब नाम रोशन रोशन किया, पहले नमबर पर है, पोटुगल के रोनाल्डो, और देख लेते हैं, के भई, वही देखना था हमें, के भई, पोटुगल विश्व मान चितर पे कहां देखाई देगा, तो पोटुगल, अगर हम लोग बाद करें, तो आप देख सकते हैं, यह रहा बुलकुल इस्पेन, यह रहा इस्पेन, इस्पेन के बगल में, पुर्टुगाल यह पोटुगल नाम एक देख, जहां से वास्कोटी गामा इंडिया मतलब है, तो बुलकुल रुनाल्डो फोटुबॉल पिलियर है, और यह लिजबन is the capital of the पोटुगल, पोटुगल की राजधान यह लिजबन, जो के टेगस नदीगे के नारे बसी हुई है, तो लिजबन, निशा पतिल जी नहीं है, तो क्या बोलते हैं वो, क्या बोलते हैं, लाइक, सब्सक्राइब क्या है, हाँ, तो वो ठेख लेना भाई, समय पर फॉलो करने के लिए, दीवागेडमी के टेलीगराम चैनल जोइन करना, ताकि कोई वीडियो आप से मिसना हो, ताकि याब बाद में हमसे शिकायत ना करें, यह नहीं हो पाया, यह नहीं हो पाया, ठीक है, ठीक है, तो टैग अस, याने पोडूगल, ठीक, अगले सेकिंड नंबर पर कौन हैं, इस्टाग्राम पर स्पोर्ट्स परसन छिनके के फॉलोवर हैं, तो यह आपको दिखाई दे रहे हो, किलियर कट बहुत ही हैंडसम, मैसी, लियोनल मैसी, मैसी, मैसी बुलकुल बहुत ही स्मार्ट भी है, वैसे अपने कोली साहब भी मतलब बहुत ज्यादा स्मार्ट है, बुलकुल देखो, नियाज ने नई बच्ची का स्वागत किया, मैसी, अर्जेंटीना के हैं, यह किस देश के हैं, तो अर्जेंटीना, ऐसे याद कर लो, मैसी को अर्जेंट है, अर्जेंटीना देश के रहने वाले हैं, अर्जेंटीना की लोकेशन क्या है, विश्वमान चितर पर क्या मैप है हमारे पास, बुलकुल है जी, कंप्यूटर जी ने बुलकुल एक मैप को लाया, यह साउथ अमेरिका का मैप आप के सामने, आप देख सकते हूँ, साउथ अमेरिका के मैप में यह जो नीचे वाला जो मतलब देश है, अधाड इस अर्जेंटीना, यह अर्जेंटीना एक देश है, जो के साउथ अमेरिका कॉंटिनेंट में सेकेंड लार्जेस्ट कंट्री है, दूसरा सबसे बड़ा देश है, साउथ अमेरिका, कोई मासी, इनकी शट पर क्या लेखा है और क्योंं, किसकी शट पर क्या लिख दिया? ये रहे ये बड़े सपांसर होते ये ना इस्कांसर होते जो पंस руreet ताके बिखकर उनका नाम दिखाई दे वह अब यह अच्छे इंसाने तो जो यूथ है, जो हमारे ये उसके आइकॉन है, या फिर जो अच्छे अच्छे लोग जो होते हैं, उनको मतलब फॉलो करें, मैनत करें, हार्ड वक करें, ठीक है, वही, तो इसी लिए, तो इन जैसा बनने के लिए, लोगों के लिए, लोगों तक ये बात पहुंचा ही मतलब जाती है, ठीक है, हाँ, फर्स्ट पर विराड है या रोनाल्डो, स्पोर्ट्स परसन में रोनाल्डो और क्रिकेटर में विराड गोली और ओवराल स्पोर्ट्स परसन में विराड गोली चौते इस्तान पर हैं, खिलाडियों में चौते इस्तान पर हैं, क्रिकेटर में पहल कि वराड eerste पर हैं और तीसरे स्थान पर वोर्णी पाइं तीसरे इस इस्थान पर नेमर गणियुकि यह य। ब्राजीलियन फुटबॉलर नेमर ब्राजीलियन कुछ नीमर बोलते होंगे या नेमर क्योंकि मुझे स्पोर्ट्स में बहुत ज्यादा बच्छे इंट्रेस्ट नहीं है ठीक वराड़ को लिगानेम आया यह हम आपको अलग से इंफॉर्मिशन दे रहे है बिटेदे ने शाह याद कर लो तो इस्पोर्स निउस कैसी होगी? ऐसी होगी बिटा स्पोर्स निउस तो ब्राजील नामक देश से हैं तो एक बार जा रहा मैं ब्राजील की लोकेशन भी देख लो यह साथ अमेरिका क्वानटिनेंट है और दच्णी अमरीकि महादीब में यह ब्राजील नामक आपके कंट्री है, यह ब्राजील सौंग भी सुना होगा ब्राजील राररुरा उर नहीं क्या बोलते हैं आच्डि अम्रीका है इसके नीचे भी विटायात अर्ज़ेंचिना है और भ्राजली सह делает सब्लब़ेशल आड यह जइन आम्रीका का सब sih बड़ देशly यह कंटी अव्य का सब से बड़ा देश यह कर राजेस्टों कोडल मतकर घंखर कम लिटेंल इन विटेंट्व एक प्रोudd करो को हां ने है अच्छा पूर विश्व में पांच वा सबसे बड़ा देश ग्र isn't कांटी इंट इनडवर्ट केנס इस Celie Gel Da या राजदानी ब्राजिली या bet लह झालो बहुत अच्छी बात है जी अगर यहां तक हम लो अच्छी ख़बर मैंने पहले ही कहा था आज की किलास बढ़ी लंबी होगी सूपर हीरो वी के बाद मनप्रीत वोरा तो यह भाई साब कौन है बहुत ही छोटी सी न्यूजे लिखो इन्हें 12 सरकार के दुवारा ऑस्टेलिया नामक देश के लिए हाई कमिशनर रन्युक्त किय एन औस्टेलिया इंडियन र्क गवर्मेंट अपॉइंटेड मनप्रीत वोरा एस दी anál 있습니다 झालिया dragged living index, ease of living index, याने के भई, जीवन को पहतर या आसान फनाने के लिए एक सूचकांग, एक सूचकांग, ठीक है, जो के भई, अगर हम लोग बात करें, के 2020 के आधार पर, ऐसा भारत का टॉप शहर कौन सा है, जो के इस इंडेक्स में सबसे उपर रहा तो बैंगलूरू, दिख ले आहमदाबाद, दूसरे पर पुने और तीसरे पर आपका, एहमदाबाद, ease of living index में, इंडिकेटर क्या है, याने किस आधार पर हमने ये किया है, कि ease of living index में तेह किया जाएगा, याने कि उसका standard क्या है, मानक क्या है, तो इस standard आप लोग लिग लो, तो पहला मानक आप लोग कि विकास कितनी रफतार में हो रहा है, और तो को development is a multi-dimensional concept, approach, अगर हम विकास की बात करें, तो ये एक बहु मुखी अवधारना होती है, कि सभी का विकास हो रहा है या नहीं हो रहा है, और the last but not the least, बहुत ही बहतरी तीसरे, standard quality of life, quality of life, याने कि जीवन जीने की खुडवत्त कितनी हैं, इसे हम living of standard याने कि जीवन इस तरता भी कह सकते हैं, कि लोग कितने standard वे में, कितने मानक वे में अपनी जिन्दगी को जी रहे हैं, कि इस तरह पर जाहिर सी बाद अगर per capita income अच्छी होगी, प्रतिवक्तिया अच्छी होगी, तभी आप मतलब एक अच्छा quality of life ल urban affairs, ministry of housing and urban affairs, तो आवास एवं शहरी मंत्राले के द्वारा, और इसके मंत्री कौन है, तो हरदीपुरी, हरदीपुरी, मंत्री कौन है, तो हरदीपुरी, एक सेगंड बिटर रुखना, पी जी आप खूब खूश रहें, आवाद रहें, अच्छा, थैंक यू बिटे, बीगा सुगंदा, थैंक यू सो मच आपका मेरे बच्चे, ठीक है बई, अगली न्यूस की और चलते हैं, हम लोग, истории, कि इफेंस, इक्विमेंट, पैक्ट, याने के रक्षा, इक्विमेंट का मतलब होता है, और जार, और पैक्ट का मतलब होता है, सम्झाता, तो रख्षा, सम्मंदित, वस्तू, और जार, जो के भाई आपका रिवीजन भी करा देंगे, कैसे इनसे कोश्चन बन सकते हैं? आपना हाथ इतना मजबूत है कि एक बार पगल दिया फिर हम आसानी से नहीं चोड़ते, ठीक है? रवी जी इस नौट दा वे टॉट समवन, रवी क्या कर रहा है? ठीक है? रवी कोई बात नहीं बड़ा, सम बच्चों का प्यार है, अब तेरे को तो मुझसे प्यार है नहीं बड़ा, है न? अब जो बच्चे प्यार कर रहे हैं उन्हें भी मत बड़े करने दें, है? हाँ, चलो, आपस में बड़े जगडा ना कर रहे हैं खुलकुल भी, तो भारत फिलिपिन्स नामक देश को एक महत्पूर वस्तु इसमें याने के डिफेंस एक्किमेंट में देगा ब्रमोज मिसाइल, लिख लो, ये ब्रमोज मिसाइल भारत के दवारा फिलिपिन्स को दी जाएगी, तो लेकिन अंडर दिस पैक्ट, हाँ शैली जी आप बड़े इंडिया टू फिलिपिन्स याने के ये मिसाइल, ये मिसाइल, ठीक, ये मिसाइल, अगर हम लोग बात करें, तो भारत के दवारा, भारत के दवारा फिलिपिन्स नामक देश को दी जाएगी, फिलिपिन्स नामक देश को दी जाएगी, फिलिपिन्स नामक देश को दी केशन है नहीं पहले इसको देख लेते हैं ब्रह्मोज मिसाइल अगर हम बात करें तो इंडिया और रूस का एक जॉइंट वेंचर है ये भारत रूस ने मिलके इसे तयार किया है ब्रह्मोज मिसाइल को 2006 में इसे सेवा में लाया गया 2006 में और ये तीनों सेनाओं के द्वारा इसे इस से इस्तेमाल किया जाता है अंडियन आर्मिया ने भारतिय सेना अंडियन नेवी भारतियों सेना, इंडियन एह एर फोर्स भारतिये वायू सेना प्रमोज मिसाइल की जो मैकसिंब बाइन इसपीड है वह 3.5 मैक यानि कि 3.5 माउध त है और अच्छा Мैक का मतलब हो 3.5, more, very good, बेड़ शिवानी, International Rice Research Institute, जो है, वो मनिला में है, that is the capital of the Philippines, Philippines की राजदानी मनिला में है, definitely, ठीक है, हाँ जी, इसकी रेंज देखो, इस मिसाइल की रेंज देखो, 2019 से तो पहले, इस मिसाइल की रेंज, 290 किलो मीटर के आसपास होती थी, मारक चमता, कितनी दूरी तक ये तैक कर सकती है, ठीक, कितनी दूरी से ये, सर, आपको दिल से लाइक करता हूँ, बहुत अच्छी बाद है, बस पढ़ाई में कमी नहीं आनी चाहिए, किसी भी कीमत पर, और 2019 में भारते से अपग्रेड कर दिया, 650 किलो मीटर तक इसकी रेंज याने के मारक चमता आज के दौर में है, और भारत आने वाले समय में, इसकी रेंज, 1.500 किलो मीटर तक करने वाली है, इसके उपर भी काउतिस्टेशिया में आता है, दच्छनपूर्वेशिया में आता है, कोई शक, कोई परिशान नहीं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, काउतिस्टेशिया, दच्छनपूर्वेशिया का ये आपका देश है, और कैपिटल है फिलिपिन्स की मनीला, ठीक है, जहां पर ADB, अच्छा ये भी मुझे यादा के एडी भी एशियन डेवलम्मेंट बैंक एशियाई विकास बैंक का हेड़कौाटर या मुख्याल है एडी भी ठीक है जी अगली ख़बर और ख़बर है आरे ख़बर तो होंगी 2023 वर्ष को यू एन जी ये ने किस प्रिकार से घोशित किया है 2023 किस तरीके से तो लिख लो 2023 को यू एन जी ये डिकलेड एस इंटरनेशनल इयर ओफ मिलट इंटरनेशनल इयर ओफ मिलट मिलट का मतलब बाजरा ठीक है भई वैसे मुझे बहुत पसंद है लेकिन अब दिल्ली ऐसे शहर में कहां बाजरा और यहां के हवा पानी ऐसे का भी ले तो पचा नहीं पाएंगे तो कोई बात नहीं कभी जब गावाँ जाएंगे या अपने मिलट का इयर घुषित किया है यूएंजी ये ने इंटरनेशन इयर ओव मिलट 2023 2023 के तोर पर सेलीब्रेट किया जाएगा यूएंजी ये का मतलब है फुल फॉर्म लेग लो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली महासबा आपने यूपी में बुलकुल ऐसे बाजरा का सबसे ज्यादा उत्पादन राजस्थान राज्य के द्वारा किया जाता राजस्थान इस दा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ओव बाजरा और मिलट इन इंडिया ठीक है तो यूएंजी ये के द्वारा 2023 को इसी के प्रोड़ बाई अंगरेजी महाद्यम और हिंदी महाद्यम नएने शब्दों को ले लिया करो नोट्स को और आसान बनाने के लिए प्रोड़ बाई इसका मदलब प्रति पादन करना याने के यह यह 2023 मिलट इयर के तौर पर बाजरा के वर्ष के तौर पर पूरे विश्व म अगोब आटनी फ़े मनाया जाना चाहिए है यह भारत ने एसकी भाई अध्रनी यह मतलब इंडिया इसका सूत्र था रहे τουर चल रहा है तो देख लियते हैं कि है मैं नजर लगर तो कि अधर मतलगा वैसे भी इतने टाइम बाद तो यह मैंने बुलकुल तो यूएनो की जो ओफिशल वेबसाइट है उससे उठाया इसलिए हमारे करेंट अफियर यह हमारी जो क्लासेज होती है उसमें फैक्ट और इंफोर्मेशन के गलत होने के चांसे थोड़े होते हैं बिट इंडिया जाने के भारत सरकार या फिर इंटरनेशनल लेवल पर जो भी ओर्गनाइशन है उनके हिसाफ से बिटे तेक किये जाते हैं ठीक है अब डर अभी तो 2021 इंटरनेशनल एर अफ क्रियेटिव एकनॉमी और सस्टनेबल डेवलप्मेंट क्रियेटिव एकनॉमी फॉर स इंडि में बोलेंगे के सतत विकास हे तू अर्थ विवस्ता का स्रजन यानि के इसको घोशित किया कया है अंतरास्टिये वर्ष सतत विकास हे तू अर्थ विवस्ता का स्रजन अर्थ विवस्ता का स्रजन दीक है तो यान सतत विकास हे तू अर्थ विवस्ता का स्रजन जन अरे बिटे खाना है मार्केट में होलसेल में बेचना थोड़ीना है बिटे शिवानी हुआ हो हो स्वरी 2022 वर्ष किस तौर पर मनाई जाएगा तो ये देखलो ये भी हमने वहीं UNO की वेबसाइट से लिया है तो 2022 को डिकलेर किया है UNO ने United Nation Organization ने International Year of Artisanal Fisheries and Aquaculture याने के मत्स पालन गो बड़ावा देने है तू मत्स पालन अंतराष्टिय दिवस मत्स पालन ये मचली पालन अंतराष्टिय दिवस International Year of Artisanal Fisheries and Aquaculture Aquaculture ठीक हर्याना में होता है शुगर के नहीं बड़े घंने के लिए यूपी उत्तर प्रदेशे बड़ा ना बड़े यूपी जो मुझे निकल गया राम बड़ा हम फिर कह रहे हैं हमारे जो आंक्ले होते हैं बड़े सरकारी है मैरी कॉम जी तो देख लेते हैं मैरी कॉम जी किस लिए न्यूज में रही हैं तो लिख लो भई शी बिकम्स दा हैड और चेर्मेन ऑफ ए आई बी ए इन्हें ए आई बी ए का अध्यक्ष बना दिया गया है मैरी कॉम इंडियन बॉक्सर भारती मुक्य के बाज ए राइगा इंटरनेशानल बॉक्सिंग एस्वाँसियेशन इन्टरनेशनल बॉक्सिंग एस संग्ठन इसकी स्थापना 1946 की है, establishment year 1946, 1946 और इसका headquarter है आपका Lawson, इसका मुख्याल है आपका Lawson, Lawson कहाँ पर है? Suitserland, इसका headquarter है आपका Lawson, Lawson कहाँ पर है? Suitserland, Lawson कहाँ है? Suitserland, ठीक है? बुलकुल याद है कि Suitserland का map मैंने आपको शुरू बात में दिखा दिया था, अगली news, चाबर डे, तो चाबर डे मनाया जाता है 4 मार्च को, पोर्त मार्च, चाबर क्या है? एक पोर्ट है, एक बंदरगा है इरान में, अब जाहिर सी बात है कि 4 मार्च को चाबर डे, चाबर डेवस क्यों मनाया जा रहा है? क्योंकि, पोर्त मार्च 1983, 4 मार्च 1983 को चाबर पोर्ट का काम स्टार्ट हुआ था, और भारत सरकार इस समय, चाबर पोर्ट में सबसे बड़ा investor, सबसे बड़ा निवेशक है, तो इंडिया is the largest investor in चाबर इरान का जो सबसे बड़ा जो पोर्ट है, सबसे बड़ा जो बंदरगा है चाबर, यहां भारत सबसे बड़ा निवेशक है, और इसका काम चालू हुआ था, 4 मार्च 1983, चाबर डे के तोर पर यह मतलब मनाते हैं, बुलकुल नई और एकदम अच्छी ख़बर आपके सामने, आप जर्ण आपके नोलेच को इंग्रिस करते हैं और इस निवस को और अच्छे से बताते हैं, तो को यह अंडिया है, भारत, यह आप देख सकते हैं, यह पाकिस्तान, अफगानिस्तान, यह ए एरान, और इरान में अगर हम बात करें, तो यह चाबर पोड़, चाबर बंद का तो यह इंडिया तो भारत से एरान के लिए और एरान से एराक वगएरा यह जो Central Asia मद एशिया को जो सामान पहुचाया मतलब जाता है उसके लिए इसलिए चाबर पोड को कहते हैं की यह मैंने आपको वर्ल्ड जोगरफी की जो सीरीश चल रही है उसमें भी मतलब बता है तो वर्ल्ड जोगरफी की प्लेलिस्ट अपडेट है उसको फॉलो कर लो की टू Central Asia मद एशिया की चाबी कहा जाता है इसको या Entrance of Central Asia मद एशिया का प्रविश द्वार तो चाबर पोड इंडिया के अंडर में है ऐसे गवादर पोड जो पाकिस्तान का है वो चाइना के अंडर में इसको भी यहीं यात कर लो गवादर पोड या आपका UPSC कई वार इसे मतलब एग्जाम में पूच भी चुका है गवादर पोड या गवादर भंदरगा आपके पाकिस्तान के अधीनाता है टेलीग्राम का लिंक क्या है इस वीडियो के description box में आपको मतलब मिल जागा इसी वीडियो के description box में आप टेलीग्राम का लिंक अवश्य मतलब देख सकते हैं वैसे अभी स्टाफ आपको मतलब टेलिक घ्राम का लिंक भी शेयर कर देगा ठीक है चलो नेक्स्ट नीज्ट इंडिया स्वेडन वर्चुवल सम्मिट 2021 भारत स्वेडन ये दो देश हैं इनके बीच में ऑनलाइन याने के वीडियो कॉन्फरेंसिंग के थूरू सम्मेलन हुआ है वार्शक एनवली जो होता है तो भारत की ओर से तो मोदी जी याने के हमारे देश के प्रदानमंत्री मोद स्वेडन नामक देश के प्रदानमंत्री हिस्सा मतलब लिया है इस सम्मेलन ये क्या हुआ है अबाउट वाट तो लिख लो इस सम्मेलन का अब्जेक्टिव क्या रहा उद्दिश क्या रहा और जो मैं बोलता जा रहा हूं उसको मतलब लिखते जाओ पहला उद्दिश इसको लिख लो तू प्रमोट दा कंसेप्ट आफ डेमो क्रैसी लोक तंत्र की अवधारना को बढ़ावा देना तू प्रमोट दा कंसेप्ट आफ डेमो क्रैसी लोक तंत्र की पहली वाद तो मैं ना मैंने आप लोगों से अरे बिटा भी के सुगन दा तू भी बिटा पढ़ाई के ऊपर ध्यान दे मैं तरे को समझता हूना इतना ही मतलब काफी है ठीक है रेविकां तु बिटा दूसरों से बोला था पंचयत मत करो तु बिटा खुद बिटा आईशा को ढूड़ने में लगाएगा आईशा आर यू दियर मैं उनको इतना मतलब सम्मान और पढ साम नहीं हूँ ठीक है यहां पर जाओ यहां पर जाओ तु लिंक है अपी टू बोड़ के इंक्यू हाँ अजी अच्छा बहुत फास्ट हो गया हम है यह फो लोग क्लास दिनी देर से चल रही है विटा कुछ हाँ तो लोग तंतर की आव भावा थे ना नेक्स कंसेट आप लिख लो टू प्रमोट दक कंसेट ऑफ रूल अफ लॉफ लॉप कानून के शाषन की अव धारना को बढावा थे ना के भाई चाहिए कोई भी देशों वो कानून के शाषन सा ही चलना चाहिए and the last thing is human rights human rights manav adhikaron ki surakchha safeguard of human rights manav adhikaron ki surakchha यह आगे पड़ा कॉन बच्चा telegram का link मांग रहा था manav adhikaron की surakchha एक काम करो जरा UPSI का जो बैचे telegram का उसका भी जरा link साथ शेर कर दो UPSI दिवा UPSI के नाम से telegram channel है तो जो बच्चे especially UPSI या UPSI के किसी एक्जाम को कर रहा है target तो उसको जरा आप लो देलो अब दोको इसके बारे में कोच हम जान लेते हैं जैसे का Sweden वगरा क्या होता है आज आपके सारे doubt clear कर देते हम दोको यह रही यूरोप में है आपका स्वेडन यूरोप में है आपका स्वेडन आप बुलकुद देख सकते हैं अच्छे से यूरोप में है आपका क्या स्वेडन नामक यह देश तीक स्वेडन और अगर हम बात करें स्वेडन की राजधानी है Stockholm आप साफ साफ देख सकते हैं Stockholm is the capital of Sweden आप ने देखा हुआ कि कुछ देशों countries कहते हैं, scandinavian countries कहते हैं, अगर हम scandinavian countries में दो देश आपके add कर दे, कौन-कौन से, एक तो Finland को add कर दे, और एक Iceland को add कर दे, concepts समझना, Finland को add कर दे, Iceland को add कर दे, Iceland का है, ये देश जो आपको दिखाई दे रहा है, इस map में यह Iceland है, यह देश आपको जो दिखाई दे रहा है, यह Iceland है, तो अगर हम Scandinavian countries में दो देश Iceland और Finland को add कर दे, तो इन पाँच देशों को मिला कर कहा जाता है Nordic countries, इन पाँच देशों को मिला कर कहा जाता है Nordic countries या Nordic वाले देश, इन पाँच देशों को मिला कर कहा जाता Nordic countries, अब आपको इसमें कोई भी confusion नहीं होनी, चाहिए, चलिए जरा साथ साथ में, अच्छा, ठीक है, अच्छा, Nordic countries में कौन-कौन से देश आएंगे, तो इसको याद करने का formula है, finds, Nordic country में कौन-कौन से देश आएंगे, तो इनको याद करने का formula है, finds, F से, Finland, I से, Iceland, N से, Norway, D से, Denmark, S से, Sweden, S से, Sweden, ठीक, अच्छा, एक और बात, नौर्वे की जो capital है, that is the Oslo, Norway की राजदानी Oslo, Finland की capital है, Helsinki, Finland की राजदानी, Helsinki, Sweden की राजदानी, Stockholme, Denmark की जो capital है, that is the Copenhagen, Denmark की राजदानी है, Copenhagen, और आइसलेंड की आपकी राजधानी है रिक जैविक आइसलेंड की कैपिटल यह राजधानी क्या है RIC जैविक तो यह चोटा सा कंसेप्ट आपको याद रखना पड़ेगा और डेफिनेटली आपको बटे एक्जाम में देखने के लिए रिश्व गोयल बिटे आशिरवाद मेरे बच्चे यह थी आप लोगों के लिए आज की बहुत ही मशूर और बहतरीन आपके examination point of view से current affair of time based निकरते सीधे हम लोग आते हैं बिटे mcq पर और यह रहा आज का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर आपके सामने जो आपको आपके इसका अंसर देना होगा Indian railway is expected to be electrified by which year as per the recent statement of the union railway minister केंद्री रेल मंतरी के हाली या बयान के अनुसर भारती रेलवे के किस वर्ष तक विद्यूतिक्रित होने की उम्मीद है दोजार तजी दोजार चौबीट दोजार पच्ची दोजार चबई जरस का अंसर बताएं सावाज कि इसका अंसर बताईए वेरी गूड जी वेरी गूड देखते कौन-कौन बच्चे बाजी मारेंगे अकलेशी अगर आपको बात करने हैं तो कल बटे आप लोग तीन बजे के बाद बेटा फॉन कर सकते हैं नीचे दिये के नंबर पर अगर किसी और से बात हो तो बोल देना सर से बात करनी है तो आपको डेफिनिट टाइम बता देंगे जल्दी बताईए क्या अंसर होगा यह यह पूरे हफ्ते के करेंट अफेर के MCQ है आश्रीवाद बिटे ने दी अरे यह पांच मिन्ट अभी सबको दूंगा लास्ट में पंचायत के लिए अंसर लगाओ 2024 ऑप्शन नमबर भी 2024 2024 2024 टीक है नेक्स्ट अगला कुस्च्छन अजी विच मोबाइल एप्लिकेशन इस फास्टेस्ट इन दा वर्ल्ड टू रीच 50 मिलियन यूजर्स एस पर दी अनौंस्मेंट अव नीती आयोग नीती आयोग की घोषणा के अनुसार 50 मिलियन उपयोग करता तक पहुंचने के लिए दुनिया में कौन सा मोबाइल एप्लिकेशन सबसे तेज है तीची लोकर, आयकर सेतू, आरोग के सेतू और उमंग बहुती बहतरीन कोश्चन आपके लास्ट वीक बुलकुल नीती आयोग ने इसकी बनलब घोषणा की है अच्छी बाबु ने अंसर दिया है, आप सब बुलकुल ठीग है, अच्छी बाबु वेलकम, आरोग के सेतू is the correct answer of this answer, correct answer of this answer, next which nation has signed a deal with India for the supply of defense material including Brahmos cruise missile, किस देश ने Brahmos cruise missile सहित रक्षा सामगरी किया, आप उरती के लिए भारत के साथ एक समझावते पर हस्ताक्चर किये है, ये बुलकुल ये गलत नी होना चीए, इसक में जो भी बच्चे स्टार्टिंग से इसको देगर, 100% correct answer किया आप से बुलकु आप सारी डील मतलब होई है, बहुत बढ़िया डी याने के फिलिपिन्स, डी मतलब के फिलिपिन्स नामक देश, सारी जानकारी अभी इसके बारे में हमने आपको दी, next news, who has become the third cricketer to hit six sixes in one over in international cricket, अंतरास्ट क्रिकेट में एक ओवर में छे चक्के लगाने वाले तीसरे क्रिकेटर कौन बने हैं, पहले थे हर्शल गिप्स, दूसरे थे अपने योवरा सिंग, और तीसरे आपको बताने हाली में कौन बने हैं, ये match काफी शांदा रहा, केरण पोलार्ड, जो रूट और स्टीव स्मिथ, वेरी गोट इजी पोलार्ड, केरण पोलार्ड, वेस्ट इंडियन प्लेयर अभी हाली में, श्री लंका के खिलाब जो सीरीज हो रही है, उसमें इन्होंने 6 गिंदों में 6 चक्के मारे, और शायद उसमें कोई श्री लंका के बॉलर ने भी विकेट लेने की हेट्रिक लिये, आम धरंजे कुछ करके है, I am unable to recollect, कोई बात नहीं, next, यह भी बुलको 100% सही होना चाहिए, what is the new name है, वो राजसभा और लोगसभा टीवी, राजसभा लोगसभा टीवी का नया नाम क्या है, संकल्प, संसद, भारत और लोकमान्या, तो राजसभा टीवी का नया नाम आपका क्या है, आपको यह मतलब बताना है, बहुत ही छोटे अब दो में, वो रोगो संसद टीवी हो चुका है, अभी अभी आपको बताया, इसका अंसर बताईए, very good, the union cabinet has approved MOU, MOU का मन्दा agreement for cooperation in the agriculture sector between India and which nation, केंदरी मंदरी मंदल ने भारत और किस राश्टी के बीच क्रशी छेतर में सयोग के लिए, समझाता क्यापन को मंजूरी दी ह अंसर नारे आपका, फीजी, जिबुती, माली और मुझांबिक, जिबुती, माली, मुझांबिक ये अफरीका के देश है, फीजी आपका ऑस्टेलिया इंड साइड में छोटा था देश, आरे हिंटी दे दी है आपको फीजी, जब इसके बारे में तना explain कर रहे हैं तो आप तो फीजी तो होगा, तो फीजी ये कैसा मतलब देश को है भी हाली में, अच्छा, फीजी is also famous for the Indian origin population, ये जो देश है, ये जो रास्ट है, ये भारतिय मूल के लोगों के लिए भी मशुर हो, यहां पर हिंदी एक बहुती बड़े इस तरह पर मतलब बोली जाती है, फीजी, फ माली की राजधानी है आपकी, माली की राजधानी, औरको की रावत, यार माली की याद निया रही, मुझे, पुटा कोई बच्चा बताएगा, बुलकुल माली की मेरे से नाम से कुछ है, पमाको, येस, अब यादा है, बमाको, capital of Mali is पमाको, वो मुझे international airport से अचानक याद आगे, बताओ, तब इक बार मेरे साथ भी ऐसा मतलब हो जाता है, जो बुलकुल दिमाग में, उसको मैं कैसे बूल सकता हूँ, हाँ, चालिया, next, when is world wildlife day observed, विश्व वन ने जीव दिवसकम मनाया जाता है, बुलकुल बताना होगा, option आपके सामने है, आज ही मैंने आपको कराया है, गलत नहीं होना चाहिए, किसी भी कीमत पर, किसी भी कीमत पर, बुलकुल 100% अंसर हमें मतलब चाहिए ही चाहिए, अंसर आप लगाईए, इसमें, 3rd मार्च, अभी तो आपको बता है, world wildlife day, टक्त पलट हुआ है, बुलकुल जो बिडिन जहाँ है, वहाँ पर तो तक्त पलट वैसी हो जागा, ओके बहुत ही प्यारा बुलकुल आजी करा है, which nation is hosting the multinational exercise desert flag, तो कौन सा राष्ट बहु राष्ट ही अभ्या, desert flag की मेजवानी कर रहा है, साओधी अरेबिया, UAE, US, इसराइल, नोट कोई पलट के नहीं देखेगा, आपको सौगन दे अपने आने वाले एक्जाम की, अभी कोई नहीं देखेगा, बात में चाया, बेशक देख लेना, कौन कर रहा है, इसकी मेजवानी के अंसर आ रहा है, थर्ड मार्च, अच्छा जी, पहला, साओधी अरफ, अच्छा डिनसोर डेट लिफट वन फॉर्टी मिलियन इयर्स अगो इन विच नेशन, फुद करता हूं, हाली में डिनसोर के जीवाश्मों की खोच की है, जो 140 मिलियन वर्ष पहले किस राष्ट में रहते थे, प्राजील, कोलंबिया, अर्जेंटीना, चली है, आउथ अमेरिका के सा मैं आपको कोश्चन में, समझाना था, अंसर लगाओ, C, अर्जेंटीना, अर्जेंटीना में डाइनसोर के मिले विड़ा, अर्जेंटीना, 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 ठीक, मार्स 2021 के आधार या रूप में जल्दी बताओ आपके साथ पांच ओप्शन इसमें लेकिन अंसर आपके हैं चार में हटाओ मैंने आपके लिए चारी कर दे यूए से यूए चाइना या या यूरोपियन यूनियन लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर ऑफ इंडिया भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक मुल्क या व्यापारिक देश कौन सा है तो अंसर आपके हो जागा सी चाइना चीन इसना अभी हाली में यूए से अमरीका को पीछे छोड़ा है अंसर होगा चाइना भारत के सबसे बड़ा रेटिंग पार्टनर 2020 के लेटेस्ट आंकलो के अन आप लोगों के लिए कुछ प्रशन जिसे हम लोगों ने आप लोगों के लिए किया थेंक्यू सो मच गाईज इतने जो हमारे चार पांदिन की जो करेंट फर चूटी होई थी उसे पूरे डिटेल मैनर में हमने किया तो आपका जो कुछ भी लॉस मेरी क्लास ना लेने की व और कल वैसे अगर टाइम मिलेगा तो हम लोग कुछ और भी ले सकते वरना सर पंचायत होने की पूरी पूरी उम्मीद है रात को नौ बजे सर पंचायत की सीरीज आपके पास एपिसोड आएगा तो आपको भाई वह पहले मतलब इंफॉर्म कर दिया जाएगा चार-पांच इसे बुल को लेकिते हो रेगुलर आपका ताइमिंग आजागा और मंडे से एक नया शिडूल आएगा मादा शिडूल में कोई जादा फेर बतले शाम को आपको एक और क्लास एक्स्टा एड होने चारी है उसका टाइमिंग आपको दे देंगे हाँ इतना मतलब हो सकते है क वही हमने पुराना वाला नाम इसको दिया है तो अगर किसी कोई कोई दिक्कत हो कुछ भी हो तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स मावश्य मतलब लेख सकते हैं सर आप अध्यन मंतरा पर क्लास नहीं लोगे ऐसी आफवा कौन उड़ा रहा है बुलकुल बिटा लेंगे कल भी बलके एक बज़े और दो बज़े बिटा अध्यन मंतरा पर मेरी है कलास तो आप लोगे एक और दो बज़े बिटा लाइब हो जाईएगा वहां पर भी आपसे मिलेंगे तो वह जो बच्छे टीचिंग एक्जाम के लिए तयारी कर रहे हैं वो अध्यन मंतरा को भी ब ली ग्राम पर भी आपको मिल जागा थेंक यू अनाया PCS, Bihar PCS, MBPCS, Harayana Service Services और जारखन PCS जैसे एक्जाम के लिए बेनिफिशल है 15 मार्च से यह बैच आपका इस्टाट हो रहा है और contact number है अगर आपको admission लेना है तो उसके लिए आपको पहले phone करना होगा 98215-94363 और जो बच्छे offline की information चाहते हैं उनको भी phone इसी परी करना होगा Thank you so much, all the best to everyone झाल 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 झाल